बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम यूनिट नंबर वन का नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है mass measuring instruments. Mass measuring instruments इसके नाम से ही पता चल रहा है, हम इसमें ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे जिनसे हम मैस को इजीली मेजर कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। These instruments are used to measure masses of different objects. इसका मतलब ये है कि हम डिफरेंट ऑब्जेक्ट के मैस को मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से मेजर कर सकते हैं। जैसे अगर हमने वेजिटेबल का मैस मेजर करना है, उसके लिए हम मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा इवन किसी भी स्मॉलर चीज़ का अगर हमने मैस मेजर करना है तो उसके लिए हम मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल करेंगे। अब हम तीन मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट डिस्कस करेंगे। एक हमारे पास है Physical Balance, एक है lever Balance और एक है electronic Balance. सबसे पहले हम Physical Balance के बारे में पढ़ते हैं। Physical Balance, Physical Balance ये एक ऐसा बैलेंस होता है जो ज़्यादातर हम लेबॉर्ट्री में यूज़ करते हैं। लेबॉर्ट्री में अगर हमने किसी भी चीज़ का मैस मेजर करना हो तो उसके लिए हम Physical Balance का इस्तेमाल करते हैं। ये मैंने एक Physical Balance की पिक्चर ड्रा की है। अब आप देख सकते हैं कि इसमें हमारे पास दो पैन्स होते हैं, ठीक है। एक पैन के अंदर हम वेट रखते हैं, सपोज करें हम इसके अंदर टू के जी का वेट रखते हैं और एक पैन के अंदर हम वो चीज़ रखते हैं या वो ऑब्जेक्ट रखते हैं जिसका हमने मैस मेजर करना हो। सपोज करते हैं अगर हम इसको डेली लाइफ से देखते हैं तो सपोज करें कि हम इसके अंदर कोई वेजिटेबल रखते हैं और वो हमने क्या करनी है, टू के जी की करनी है। अब जब दोनों ये बैलेंस हो जाएंगे तो उस बैलेंस को हम Physical Balance कहते हैं। इसमें एक फलक्रम होता है। फलक्रम क्या काम करता है? फलक्रम का ये काम होता है कि वो इन दोनों पैन्स को फिक्स रखे। जैसे ही हमने किसी भी चीज़ का मैस मेजर करना हो, हम क्या करते हैं, एक साइड पे वेट रख देते हैं। यानी अगर थ्री के जी का मैस मेजर करना है तो हम यहाँ पे थ्री के जी का वेट रख लेते हैं और किसी भी ऑब्जेक्ट का मैस मेजर करना हो तो वो हम इस साइड पे रख लेते हैं। जैसे ही दोनों बैलेंस हो जाते हैं तो उस बैलेंस को हम Physical Balance कहते हैं। सेकंड हम डिस्कस करते हैं lever Balance. Lever Balance क्या होता है? Lever Balance भी चीज़ों को बैलेंस करने के लिए इस्तेमाल होता है। यानी अगर हमने किसी भी चीज़ का मैस मेजर करना हो तो उसके लिए हम lever Balance को इस्तेमाल करते हैं। Lever Balance में हमारे पास क्या होते हैं, ये दो लीवर्स होते हैं और यहाँ पर एक सुई होती है जो ज़ीरो पॉइंट पर फिक्स होती है। Lever Balance के केस में भी हम ये करते हैं कि इसकी एक साइड पे हम क्या करते हैं, वेट रख देते हैं और एक साइड पे वो वाला ऑब्जेक्ट रखते हैं जिसका हमने मैस मेजर करना हो। सपोज करते हैं हमने यहाँ पर वन के जी या टू के जी कुछ भी रखा है, ठीक है। अब हमने यहाँ पे किसी भी चीज़ का मैस मेजर करना है तो हम क्या करेंगे, उस ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पर प्लेस कर देंगे। जैसे ही ज़ीरो पॉइंट से यहाँ पर वैल्यू जाएगी या चेंज होगी तो हमें पता चलेगा कि मैस में क्या वेरिएशंस आ रही हैं। इसलिए मैस को मेजर करने के लिए जो दूसरा इंस्ट्रूमेंट हम यूज़ करते हैं वो हमारे पास lever Balance है।
थर्ड वाला बैलेंस अब हम डिस्कस करते हैं। जो थर्ड वाला बैलेंस हम मैस को मेजर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो हमारे पास है electronic balance. Electronic balance ऐसा बैलेंस होता है जिसमें हम वेरियस रेंजेस फाइंड कर सकते हैं, यानी अगर हमने मिलीग्राम में कोई मैस मेजर करना हो तब हम electronic balance का इस्तेमाल करते हैं, ग्राम में मेजर करना हो तब हम electronic Balance का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा अगर हमने किलोग्राम में मेजर करना हो तब भी हम electronic balance का इस्तेमाल करते हैं। अब ज़्यादातर जो यूज़ होते हैं वो electronic balance यूज़ होते हैं। Electronic balance में हमारे पास एक स्विच होता है, जैसे ही हम उस स्विच को ऑन करते हैं तो हमारा electronic balance वर्क करना स्टार्ट कर देता है। इसमें भी सेंटर में एक पैन होता है, इस पैन के ऊपर हमने किसी भी चीज़ का मैस मेजर करना हो तो हम उस ऑब्जेक्ट को प्लेस कर देते हैं। और ये जो नीचे बॉक्स बना होता है छोटा सा, यहाँ पे हमारे पास रीडिंग्स शो हो रही होती हैं, जिससे हमें पता चलता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो हमने इसके ऊपर प्लेस किया है उसका मैस कितना है। जैसे ही हम electronic balance को ऑफ करते हैं तो इसकी वर्किंग रुक जाती है। इलेक्ट्रॉनिक के नाम से ही पता चल रहा है कि ये इलेक्ट्रिसिटी की तरह वर्क करता है, यानी ऑन करने से इसकी वर्किंग स्टार्ट हो जाती है और जैसे ही हम इसे ऑफ करते हैं तो ये काम करना बंद कर देता है। ये तीन बैलेंस ऐसे बैलेंस हैं जो मैस को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। स्टूडेंट्स, ये आपने पूरा पूरा टॉपिक करना है, इसलिए मैं आपको इसको बुक से मार्क नहीं करवाऊंगी क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट हैं और शॉर्ट क्वेश्चन में इन तीनों बैलेंस के बारे में पूछा जा सकता है। स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक यहाँ पर ख़त्म हुआ। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। ओके, आप सब अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।